नवीन शैक्षणिक सत्र 2023-24 प्रारंभ होने वाला है और प्रत्येक सत्र में हमें कुछ ऑनलाइन कार्य करने होते हैं जब सत्र प्रारंभ होता है। जैसे ऑनलाइन कार्यों की हम बात करें तो छात्रों को मैप करना, इनकी class update करना, तो इस प्रकार से कुछ ऑनलाइन कार्य हमें shiksha portal पर करने होते हैं। तो नवीन सत्र 2023-24 के लिए नए ऑप्शन shiksha portal पर दे दिए गए हैं, जिनसे आप अपनी शाला के छात्रों की class update कर सकते हैं और नवीन छात्रों की mapping भी कर सकते हैं। आइए देखते हैं कि class update कैसे करना है और mapping कैसे करना है। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको shiksha portal में अपने लॉगिन आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर लेना है। जब हम लॉगिन कर लेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमें दिखाई देगा, जहां एडमिशन मैनेजमेंट का एक ऑप्शन दिया गया है। आपको सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं एडमिशन मैनेजमेंट। अब यहाँ पर दो ऑप्शन आए हुए हैं। पहला है न्यू एडमिशन फॉर्मेट वन बी। इस ऑप्शन पर क्लिक करके हम नए छात्रों को अपनी शाला में मैप कर सकते हैं। सेकंड जो ऑप्शन इसमें दिया गया है 1.2 promote student to higher class. इस ऑप्शन से हम छात्रों की जो क्लास है वो अपडेट करते हैं, छात्रों की कक्षा उन्नति करते हैं। तो जैसे हमें कक्षा उन्नति करना हो तो सेकंड ऑप्शन पर हमने क्लिक किया। जैसे ही हमने क्लिक किया तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, जहां से सबसे पहले तो आपको एकेडमिक ईयर सेलेक्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एकेडमिक ईयर जो है नवीन शैक्षणिक सत्र 2023-24 आ चुका है। अब आपको प्रीवियस क्लास, छात्र की जो प्रीवियस क्लास है, अर्थात किस कक्षा के छात्र की आपको कक्षा उन्नति करना है, लास्ट ईयर किस कक्षा में छात्र था, वो क्लास आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। और इसके उपरांत यहाँ से कैटेगरी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जेंडर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और इन दोनों ऑप्शनों को सिलेक्ट नहीं करना है तो सीधे 100 स्टूडेंट पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे हमने क्लिक किया तो जो कक्षा हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया था, इस कक्षा में जितने छात्र थे उन सभी के नाम यहाँ पर आ जाएंगे। अब आपको कक्षा उन्नति करने के लिए सिंपल सा रहता है, इसमें तीन ऑप्शन आपको मिलेंगे। पहला रहता है पास का, दूसरा फेल का और तीसरा नॉट अवेलेबल का। तो चूंकि जैसे छात्र पास हो जाता है तो हमें पास वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके उपरांत छात्र का जो परसेंटेज है वो यहाँ पर फिल कर देना है। जो भी छात्र का परसेंटेज हो वो फिल करेंगे। अब यहाँ पर चूंकि अभी जो है एग्ज़ाम चल रहे हैं, रिजल्ट तैयार नहीं हुआ है, लेकिन ऑप्शन इसमें दे दिए गए हैं। जैसे ही आपकी शाला का रिजल्ट तैयार हो जाएगा और आपके द्वारा परीक्षा परिणाम की घोषणा कर दी जाएगी, तब आप इन ऑप्शनों से छात्रों की जो कक्षा उन्नति है वो कर सकते हैं। कक्षा उन्नति करते समय ध्यान देने वाली एक बात और है कि लास्ट में स्कूल स्टेटस के दो ऑप्शन दिए रहते हैं, पहला सेम स्कूल और दूसरा अदर स्कूल। अब मान के चलते हैं कि कक्षा एक का जो छात्र है, जो कि लास्ट ईयर कक्षा एक में था, वर्तमान में कक्षा दो में आएगा, लेकिन वो किसी अन्य संस्था में अध्ययनरत करने हेतु टीसी ले जा रहा है, तब आपको यहाँ पर अदर वाला जो ऑप्शन है इसे सेलेक्ट करना होगा। अदर से तात्पर्य कि छात्र हमारी शाला से कक्षा संबंधित जो कक्षा है वो उत्तीर्ण हो चुका है, लेकिन अब हमारी शाला में अध्ययनरत नहीं है, वो किसी अन्य शाला में पढ़ने का इच्छुक है, वो टीसी इशू हो चुकी है उसकी। तो इस प्रकार से जो स्कूल स्टेटस वाला ऑप्शन दिया गया है इन्हें आपको सावधानी से सेलेक्ट करना है। साथ ही जो आपकी शाला की अंतिम कक्षा होगी उसमें तो ऑलरेडी जो अदर वाला ऑप्शन है वो सिलेक्ट रहता है, और यदि सिलेक्ट ना हो तब आपको अदर वाला ऑप्शन इसमें सिलेक्ट कर लेना होगा अंतिम कक्षा के लिए। तो इस प्रकार से नवीन शैक्षणिक सत्र के लिए जो ऑप्शन है shiksha portal पर दे दिए गए हैं, जिनसे आप छात्रों की kakshonnati class update कर सकते हैं, साथ ही नवीन छात्रों की mapping कर सकते हैं। mapping की यदि हम बात करें तो 1.1 न्यू एडमिशन फॉर्मेट 1B इस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको छात्रों की mapping करना होगा। mapping करने के लिए सिंपली जो एकेडमिक ईयर है, जैसे आप देख सकते हैं कि 2023-24 इसमें ऐड हो चुका है। 23-24 के बाद में छात्र की जो भी समग्र आईडी हो वो आपको यहाँ पर फिल करना है और इसके उपरांत जो कैप्चा कोड दिया है इसे सेम फिल करके आपको शो स्टूडेंट डिटेल पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो संबंधित समग्र आईडी का जो छात्र है उसकी डिटेल ओपन हो जाएगी। जैसे आप देख सकते हैं छात्र की डिटेल आ चुकी है। अब शो स्कूल डिटेल इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और इसके उपरांत लास्ट में आप देखेंगे कि छात्रों की mapping के ऑप्शन आ जाते हैं। अब यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपकी शाला का नाम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद क्लास, किस क्लास में आपको छात्र की mapping करना है वो क्लास सेलेक्ट कर लें। लास्ट क्लास रिजल्ट, अब छात्र का अंतिम कक्षा का रिजल्ट क्या था, पास हुआ था, फेल हुआ था, वो आपको सेलेक्ट करना है, उसका परसेंटेज फिल करना है, छात्र का जो स्कॉलर नंबर है वो फिल करना है और कैप्चा कोड फिल करके admit student in the school इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से छात्र की जो mapping है वो हो जाएगी। तो shiksha portal पर नवीन सत्र 2023-24 के लिए ऑप्शन दे दिए गए हैं जिनसे आप छात्रों की class update और mapping कर सकते हैं। ये थी नवीन शैक्षणिक सत्र में ऑनलाइन कार्यों के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।